आपको बता दू शिवरात्री में भी जैसे अब चीजे लेके बैटे हो आप कई लोग पूछ रहे हो कलस नहीं है तो पूजा कर सकते हैं क्या कर सकते हैं से चीजों की पद्दती से ही फल प्राप्त होता है मेरे भाई इसलिए कृप्या ध्यान रखना इस शिवरात्री में हजारों की शिवरात्री में लाइन खड़ी होती है संकर जी को देखने के उतावले पन में सीधे लाइन में खड़े होके संकर जी का दर्शन करके दर्शन हो गया दर्शन हो गया मेरा तो बहुत अच्छे से दर्शन हो गया आप ध्यान रखिएगा सिवागम कहता है कि शिवरात्री में जिस शिव मंदिर में जाओ प्रतम वहां जो गनेश जी है उनका जरूर दर्शन करो उनका दर्शन करने के बाद नंदी जी का पहले दर्शन करो कितना भी बीड़ो एक गनेश जी का दर्शन करके क्योंकि नंदी को ही अधिकार दिया है कि अंदर जाने वाले को कृपा प्राप्त होने की तरंगे प्राप्त हो अगर उनों ने वो तरंग रोक दिया अंदर जाके दर्शन करके मन प्रसन होगा लेकिन पुन्य प्राप्त नहीं होगा कृपा का इसलिए पहले गनेश जी की आप दर्शन कर लो दर्शन करने के बाद नंदी का दर्शन करो हो सकें तो नंदी के दोनों सिंगों के पीछे याने उनके सरीर के पीछे खड़े होके उन सिंगों के बीच में से भगवान शिवलिंग का दर्शन करो अगर आपने शिवरात्री में ऐसे कर लिया तो आपके शिवरात्री को अनंत सुकमायर दिन बनाने में कोई भी रोक नहीं सकता नंदी के दोनों सिंगों के उपर उस महा प्रदोश में भगवान शंकर निर्थ्य करते हैं जो उन सिंगों से जीवलिंग का दर्शन कर लेता है उसकी सिवरात्री को सपल होने से कोई नहीं रोप सकता और हाथ में मदार की माला ले जाओ सिवागम शिव पुरान कहता है क मदार की माला शिवरात्री में जो चड़ाता है फिर उस शिव को चड़ाई हुई मदार की माला लेकर अपने गले में चड़ा लेता है वो पूरा शिवरात्री की आराधना के पुन्य कृपा को अपने उपर प्राप्त कर लेता है इसलिए मदार की माला शिव मंदिर जरूर ले जाके चड़ा के पिर उस माला को अपने उपर धारन करना प्रसाद के रूपर बहुत बड़ा फाइदा होगा प्रभु की कृपा का और ऐसी शिवरात्री को धुमदाम से मनाना हैं बहुत जल्दी